हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको स्कर्ट बनाना बताएंगे। ये हमारी बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो है। काफ़ी दिनों से हमारे पास रिक्वेस्ट आ रही थी इस वीडियो के लिए, तो स्पेशली आज हमने बना दी ये वीडियो। और ये मैं पंद्रह साल की लड़की के लिए बना रही हूँ, जिसके लिए हमने ये नेट लिया है। ये हमारा दो मीटर नेट है और दो मीटर ही हमने अस्तर लिया है। इसमें से थोड़ा बहुत बचेगा। सबसे पहले हमने चार फोल्ड में नेट को रख लिया है। बंद की साइड मेरी साइड है और जो खुली वाली साइड होगी वो दूसरी साइड है। अब हम कमर का चौथा हिस्सा लेके और उसमें हम तीन इंच की लूजिंग देंगे। आपकी जितनी भी कमर है उसको नाप लीजिए और उसमें तीन इंच की लूजिंग दे दीजिए। तो हमारा कपड़ा चार फोल्ड में है तो हम यहाँ से साढ़े सात इंच ले रहे हैं। अब इसके बाद यहाँ से नाप लेंगे हम, मतलब जितना हमारा यहाँ से बैठ रहा है उतना ही हमारा दूसरी साइड से भी होना चाहिए और एक गोल सर्कल बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो हमारा मतलब साढ़े सात ही, सेवन पॉइंट फाइव ही है। उसके बाद हम लेंथ देख लेते हैं और इसमें हम दो इंच की बेल्ट लगाएंगे। तो जो टोटल इसकी लेंथ है, जितनी इसकी आ रही है उन्नीस इंच, उतनी हम पूरे में एक गोल सर्कल बना लेंगे। तो देखिए हमने उन्नीस उन्नीस इंच पे पूरे में एक गोल सर्कल बना लिया है। अब उसके बाद जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम बेल्ट वगैरह में यूज़ कर लेंगे। अब इसकी हम कटिंग कर देते हैं। और ये जो स्कर्ट है ये मतलब कहीं से भी वो खुली नहीं रहेगी। ये हम गोल सर्कल में कट कर रहे हैं, मतलब इसमें जॉइंट नहीं होगा। जैसे नॉर्मल स्कर्ट में जॉइंट होता है वो जॉइंट इसमें नहीं होगा। इसकी जो बेल्ट होगी वो भी बंद करके ही लगानी पड़ेगी, क्योंकि अगर इस तरीके से स्कर्ट बनाते हैं तो बहुत ही घेरदार बनती है, जो कि आजकल बहुत ही ट्रेंड में है। तो अब यहाँ से जो कमर वाली साइड है यहाँ से भी इसकी कटिंग कर देंगे हम। कटिंग करने के बाद इसको ओपन करके देखेंगे तो देखिए इस तरीके से गोल सर्कल हमारे पास आ गया है। और इसको देखेंगे रख के तो देखिए काफ़ी ज़्यादा इसका घेरा है। अब जो इसका अस्तर है उसको भी हम चार फोल्ड में बिछाएंगे और चार फोल्ड में बिछाने के बाद ही उसको भी इसके ऊपर रख के और सेम कटिंग कर लेंगे। मतलब जितना हमने अस्तर कट किया है उतना ही हमने ये नेट कट किया है, उतना ही अस्तर कट करना है। <clears throat> कुछ नहीं करना है। इसी पार्ट को उठा के एकदम बराबर करके और इसके ऊपर ऐसे रख देना है। ऐसे आप हमें कमेंट करके बताइएगा, हम आपको इसका टॉप भी बनाना बता देंगे। और वीडियो को साथ के साथ लाइक भी कर दीजिएगा। तो देखिए पहले कमर वाली साइड कट कर लेंगे और फिर जैसे नीचे वाला घेरा आया हुआ है ऐसे ही हम इसका नीचे वाला घेरा कट कर देंगे।
तरीके से, लेकिन एकदम बराबर होना चाहिए कपड़ा आपका। अब यहाँ से देखिए हमने इसको कट कर दिया है। इस बचे हुए कपड़े को भी हम साइड में कर देंगे क्योंकि हम इसमें से टॉप भी बनाएंगे। तो टॉप का वीडियो हम अगली बार अपलोड करेंगे। और ये हमने जो अस्तर लिया है ये हमारा साटन का अस्तर है। तो देखिए इस तरीके से खूब हमारी घेरदार स्कर्ट बन जाएगी। अब सबसे पहले तो ओपन करने के बाद इस तरीके से दिखाई दे रही है और कमर वाली साइड को हमने बेल्ट लगा ली है अस्तर को और इसको रख के। अब पहले कमर वाली साइड से हम एक सिलाई लगा देंगे, रफ सिलाई, ताकि हमारा जो कपड़ा है वो फिक्स रहे, वरना ऊंचा नीचा होने का डर है इसको। तो इसको हम आ, सिलाई लगा देके, और इसको आप बिना नेट में भी बन, मतलब नॉर्मल कपड़े से भी बना सकते हो, और इसको आप मतलब कहीं घूमने फिरने जाते हो तो पहन सकते हो, बहुत ही कंफर्ट रहेगी। और ये थोड़ी सी आप लॉन्ग में भी बना सकते हो, ये थोड़ी शॉर्ट में है जो शॉर्ट स्कर्ट होती हैं। अब ये दो इंच चौड़ी हमने बेल्ट ले ली है। अब इस अस्तर को और बेल्ट को ऐसे रख के और एक सिलाई लगाएंगे इसमें पूरे में। ये देखिए इसको हम ऐसे, ये आपको इलास्टिक के अकॉर्डिंग लेनी है। जैसे हम मेरी इलास्टिक की जो चौड़ाई है वो डेढ़ इंच है तो मैंने दो इंच ली है, मतलब डेढ़ ही रह जाएगी तैयार सिलाई में आधा इंच दबने के बाद। अगर आपकी इलास्टिक की चौड़ाई तीन इंच है तो आप तीन या चार इंच तक भी बेल्ट ले सकते हो। जितनी चौड़ी बेल्ट लगाओगे उतना अच्छा इसका लुक आता है। लेकिन मेरे पास पतली इलास्टिक है तो मैं कम कपड़ा ले रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से हमने इसको सिल लिया है। और अब उसके बाद हम अपनी कोई भी साइड उठाएंगे और इस तरीके से रख के कहीं से भी आप स्टार्ट कर सकती हैं, मतलब आपको कट नहीं करना है कपड़ा, किसी भी साइड से रख के और इसको स्टार्ट कर दें लगाना ऐसे, और बिल्कुल गोल गोल घुमाते हुए जाएंगे। नीचे के कपड़े का ध्यान रखें, नीचे वाला कपड़ा नहीं सिलना चाहिए, मतलब इसको खोलते हुए और ऐसे पूरे में लगा देंगे। और कपड़ा सिर्फ आधा आधा इंच के बराबर दबाना है आपको, मतलब ज़्यादा कपड़ा नहीं दबाना है। फिर हमारी जो बेल्ट है वो डेढ़ इंच की बनके तैयार हो जाएगी। तो ऐसे ही हम इस बेल्ट को पूरे में लगा देंगे और जितनी भी हमारी एक्स्ट्रा बचेगी उसको हम यहाँ से कट कर देंगे। हमने सिर्फ एक सीधी ही पट्टी लेके इसको फोल्ड करके सिल लिया था, मतलब हमने इसे नापा नहीं था, एक्स्ट्रा बचेगी उसे हम कटिंग कर देंगे। तो देखिए यहाँ से हम करीबन आधा इंच एक्स्ट्रा रख के और कट कर देंगे एक्स्ट्रा बेल्ट को, क्योंकि उसको हम इसके ऊपर ओवरलैप करके सिल देंगे। इस तरीके से एक्स्ट्रा को कट कर देंगे तो ये इसके ऊपर ऐसे आ जाएगी, जिससे ये दिखाई नहीं देगी। अब हम क्या करेंगे कि इसमें इलास्टिक डाल देते हैं सबसे पहले। तो हमने ये कमर से, अपनी कमर से हमने तीन इंच कम ली है इलास्टिक।
अब एक सेफ्टी पिन की हेल्प से हम इसे डाल देंगे इसमें। तो ये देखिए, इसे नाड़ा डालते हैं सलवार वगैरह में, उसी तरीके से इसको डालना है और दूसरे जो खुला वाला साइड साइड है वहाँ निकाल देना है। अब इनको हम यहाँ से ऐसे सिल देंगे और जो हमने अभी रख के दिखाया था उसको भी सिल देंगे। तो देखिए इसको हमने इस तरीके से डाल दिया है। ये हमारी बिल्कुल फिक्स आई है डेढ़ इंच की। अब इसका बॉटम है उसको फोल्ड कर लेते हैं और जो नेट का बॉटम होगा उसको भी फोल्ड कर लेंगे। बाकी इसमें आपको कुछ नहीं करना, ये स्कर्ट बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है और पहनने में बहुत प्यारी लगती है। इसे आप कहीं पे घूमने फिरने में पहन के जा सकते हो, अगर आप कहीं जा रहे हो तो बहुत ही प्यारा इसका लुक आता है पहनने के बाद में। तो देखिए इस तरीके से हमारी स्कर्ट बन के तैयार है नेट की। इसका टॉप भी हम आपको बनाना बता देंगे, कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। घेरा इसका बहुत ही ज़्यादा आया है। धन्यवाद।